नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे राशियों के विषय में। ये राशि क्या होती है, इसकी संख्या बारह क्यों है, व्यक्ति की राशि कैसे निश्चित होती है, सूर्य राशि और चंद्र राशि का अंतर क्या है, किसी व्यक्ति के जीवन से इसका संबंध क्या और क्यों है, एक राशि के व्यक्ति के लक्षण क्यों एक समान होते हैं। चलिए जानते हैं इन विषयों के बारे में विस्तार से। हिंदू वैदिक संस्कृति में वेदों के छह पूरक परिशिष्ट यानी भाग है, जिन्हें वेदांग कहा जाता है। इन वेदांगों में से एक है ज्योतिष वेदांग, जो कि वैदिक खगोलीय विज्ञान से आधारित है। इसमें सूर्य, चंद्र, नव ग्रहों की गति के विषय में तथा उनकी उत्पत्ति के समय के विषय में बताया है। साथ ही तारामंडल से संबंधित विषयों में जानकारी है। सूर्यमंडल में पृथ्वी और अन्य ग्रहों की सूर्य की परिक्रमा होती है। पृथ्वी के सूर्य के प्रति होती परिक्रमा यदि हम एक तल में रखें और ब्रह्मांड के अन्य तारामंडल के सापेक्ष होने वाली पृथ्वी की गति का एक वर्तुल बनाते हैं तो अलग-अलग समय में पृथ्वी के सापेक्ष सूर्य अलग-अलग तारा समूह के सामने आता है। ज्योतिषी के अनुसार इस चक्र को बारह एक समान कोण में अर्थात खंडों में विभाजित किया जाता है। इस तरह अलग-अलग समय पर पृथ्वी के सापेक्ष सूर्य इन बारह खंडों से गुजरता है। ध्यान रहे, यहाँ सूर्य की अपनी गति नहीं होती, किंतु पृथ्वी के सापेक्ष यह देखना है। हर एक खंडों में अलग-अलग तारों का समूह सूर्य के सामने पड़ता है, जिसे हम राशि कहते हैं। इस तरह बारह खंडों के बारह तारा समूह को हम बारह राशियों के रूप में जानते हैं। हर एक तारा समूह के जोड़ से निश्चित आकृति बनती है और इसके अनुसार राशियों का नाम दिया गया है। यह राशियां हैं मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन। यह राशि जो हमने सूर्य की गति के अनुसार निर्धारित की, उसे सूर्य राशि, zodiac Sign या Sunsign कहते हैं। और क्योंकि सूर्य की गति वर्ष के तीन सौ पैंसठ दिनों के हिसाब से निश्चित है, इसीलिए इन राशियों के दिन भी अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार निश्चित है, जिनमें दो प्रकार के वर्ष हैं, ट्रॉपिकल यानी उष्णकटिबंधीय और साइडेरियल यानी नक्षत्रीय। ट्रॉपिकल वर्ष के अनुसार राशियों के दिन इस प्रकार हैं। Aries यानी मेष 21 मार्च से 19 अप्रैल तक, Tauras यानी वृषभ 20 अप्रैल से 20 मई तक, Gemini यानी मिथुन राशि 21 मई से 20 जून तक, Cancer यानी कर्क 21 जून से 22 जुलाई तक, Leo यानी सिंह राशि 23 जुलाई से 22 अगस्त तक, Virgo यानी कन्या राशि 23 अगस्त से 22 सितंबर तक, Libra यानी तुला राशि 23 सितंबर से 22 अक्टूबर तक, Scorpio यानी वृश्चिक 23 अक्टूबर से 21 नवंबर तक, Sagittarius यानी धनु राशि 22 नवंबर से 21 दिसंबर तक, Capricorn यानी मकर राशि 22 दिसंबर से 19 जनवरी तक, Aquarius यानी कुंभ राशि 20 जनवरी से 18 फरवरी तक, Pisces यानी मीन राशि 19 फरवरी से 20 मार्च तक। इस तरह यदि किसी व्यक्ति का जन्म 21 मार्च से 19 अप्रैल के दिनों में होता है तो उसकी जन्म सूर्य राशि मेष होती है। इस तरह अन्य Sunsign उसकी जन्म राशि के तारीख के अनुसार निश्चित की जाती है। अब जानते हैं चंद्र राशि यानी Moon sign के विषय में। जैसे कि हमने जाना कि सूर्य राशि सूर्य की पृथ्वी के सापेक्ष गति के निश्चित तारामंडल के समूह के संबंध में निर्धारित है, वैसे चंद्र राशि पृथ्वी के सापेक्ष चंद्र की गति के निश्चित तारामंडल समूह के अनुसार निर्धारित की जाती है। चंद्र की पृथ्वी के सापेक्ष गति तेज होने के कारण चंद्र दो से ढाई दिन के समय में एक राशि में भ्रमण कर लेता है। इसीलिए व्यक्ति की चंद्र राशि निश्चित करना कठिन होता है, क्योंकि इसे निश्चित करने में जन्म का समय और जन्म का स्थान भी महत्व रखता है। भारत के विभिन्न राज्यों में तिथि के अनुसार कैलेंडर का अनुसरण होता है। उनमें चंद्र राशि के भ्रमण के विषय में भी जानकारी दी जाती है, जिसके आधार पर व्यक्ति की चंद्र राशि निश्चित करने में आसानी होती है। यदि आपके पास ऐसा कैलेंडर नहीं है तो आप Jyotish शास्त्री के पास से ये जान सकते हैं और अभी कई वेबसाइट पर Moon sign कैलकुलेटर उपलब्ध हैं, जिससे यह जानकारी पा सकते हैं। अब जानते हैं हिंदू संस्कृति में इसका महत्व क्या है। ज्योतिषी के अनुसार जन्म के समय तारामंडल और ग्रहों की खगोलीय स्थिति व्यक्ति के व्यक्तित्व और इस तरह उसके जीवन को प्रभावित करती है। सामान्य तौर पर एक राशि में जन्मे व्यक्तियों की विषयों में रुचि एक समान पाई गई है। विभिन्न परिस्थितियों में इनकी प्रतिक्रिया एक जैसी होती है और जीवन के प्रति उनका व्यवहार और सोच भी मिलती जुलती पाई गई है। Jyotish शास्त्र संपूर्ण विकसित नहीं हो पाया है, इसी कारण वैज्ञानिकों में इनके प्रति विविध बयान मिलते हैं और यही वजह है कि इसको सूडो साइंस कहा गया है। चलिए जानते हैं पौराणिक खगोलीय जानकारी के अनुसार राशि के समय में तारामंडल का व्यक्ति के जीवन में प्रभाव कैसे होता है। एक जानकारी के अनुसार ग्रहों, नक्षत्रों या तारामंडलों से विभिन्न सूक्ष्म तरंगें धरती पर पड़ती है। अलग अलग ग्रहों की तरंग की फ्रीक्वेंसी और प्रभाव अलग अलग होता है। अलग अलग स्थान और समय पर यह तरंग अलग प्रकार की होती है।
जन्म के समय जब शिशु गर्भ से बाहर आता है तब वह छोटे से समय काल में यह तरंगें पहली बार उस पर पड़ती है। शिशु के शरीर और दिमाग के विकास की शुरुआत गर्भ में होती है और जन्म के बाद भी यह प्रक्रिया जारी रहती है। भौतिक शरीर के साथ जो सूक्ष्म शरीर है उस पर होने वाले प्रभाव के कारण व्यक्ति का खास विषयों में झुकाव ज़्यादा या कम होता है। कुछ सकारात्मक और कुछ नकारात्मक प्रभाव बताया गया है। इस तरह एक राशि के व्यक्ति के लक्षण कुछ मर्यादा तक एक समान देखने को मिलते हैं। यह तारामंडल की तरंगें व्यक्ति के जीवन काल में हर समय प्रभावित करता है। इसीलिए कुछ नकारात्मक प्रभावों को कम करने के लिए Jyotish शास्त्र में अलग अलग स्फटिकमय अणुरचना वाले खनिज पत्थरों का उपयोग बताया है, जिसको ग्रहों के नंग भी बोला जाता है। इसके पीछे भी विज्ञान है। अलग अलग स्फटिक से अलग अलग कंपन उत्पन्न होते हैं। जैसे क्वार्ट्ज नाम का स्फटिक है, उसके कंपन का उपयोग घड़ी को चलाने के लिए होता है। ऐसे अन्य खनिज पत्थरों की या कहें जेमस्टोन के कंपन की विस्तृत जानकारी हम अन्य वीडियो में देखेंगे। ये कंपन शरीर की ऊर्जा जो नाड़ियों से प्रवाहित होती है उन्हें नियंत्रित करती है, जिनके चलते शारीरिक रासायनिक की गति नियंत्रित होती है। व्यक्ति की भावनात्मक गतिविधि में हार्मोन की रासायनिक प्रक्रिया मुख्य रूप से उत्तरदायी है। इस तरह व्यक्ति के मानसिक स्थिति पर नकारात्मकता का प्रभाव कम करने में मददरूप होती है। दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी राशि और ज्योतिषी के विषय में। यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। इस तरह के अन्य वीडियो के बारे में जानने के लिए चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।